सेहत है तो सब कुछ है।
हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते, सत श्री अकाल, आदाब। स्वागत है आप सभी का आपके फेवरेट शो फिटनेस मंत्रा में। मैं हूं आपकी होस्ट Prachi Sharma. दोस्तों, आज के जो हमारे सेलिब्रिटी गेस्ट हैं, he is one of the most versatile actors, singers of our industry. इनको हिंदुस्तान का मेलोडी वॉइस का भी खिताब मिल चुका है। इन्होंने कई भाषाओं में गाने गाए हैं और आज के दिन ये हमारे साथ हैं और आज ही हमें अपनी फिटनेस और अपनी एनर्जी लेवल को कैसे मेंटेन करना है ये बताएंगे। दोस्तों, स्वागत करते हैं Shaan जी का। Thank you so much Shaan for being on the show with us.
Pleasure, pleasure. Thank you Prachi for having me on your show.
Shaan, I have been seeing you for so many years. आपको इतने सालों से लोग देख रहे हैं और आप वैसे ही दिखते हैं जैसे आप 20 साल पहले दिखते थे। आप उतने ही फिट हैं, आपके गानों में भी वही एनर्जी है, वही फील है, आपकी फिजिकल फिटनेस का भी कोई जवाब नहीं है। तो what is fitness for you? How do you
अभी तो आपने ऑलरेडी मेरी जिम में मुझे पकड़ लिए रंगे हाथ, तो अब मैं और क्या कह सकता हूँ, मतलब Shaan एक्सपोज्ड। <laughs> नहीं, यही है, मैं एक्चुअली एक्सरसाइज करना बहुत लेट शुरू किया ज़िंदगी में। बाय थर्टी टू पहली बार कोई डंबल उठाया और तब आपको देखना चाहिए था, मतलब वो पाँच पाउंड का डंबल भी ऐसा मर रहा था उठाने के चक्कर में। तो basically physically I am not a very strong person, लेकिन uh, ये कंसिस्टेंटली एक्सरसाइज करना और एक uh, ये जो मेरे साथ फिरदौस जो हैं तब से लगे हुए हैं और घर में एक छोटा सा कमरा जिम बना लिया हूँ।
okay,
I think that has been a very good move, क्योंकि कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि वो ना सिर्फ मुझे अपनी फिज़िकल फिटनेस पे काम आई है, आवाज़ के लिए भी, you know lung power, energy, perform. अभी मैं कल ही वापस आया, four shows back to back किया हूँ in four different second cities. तो मतलब ये नहीं भी नहीं सिटीज़ जहाँ एयरपोर्ट्स हैं, तो कहीं से चार घंटा ट्रैवल करके फिर फ्लाइट लेके फिर uh, मतलब मिदनीपुर, फिर वहाँ से ओवरनाइट दुर्गापुर जो यू नो।
oh wow,
तो एनीवे कहने का मतलब ये है कि अभी हम फोर्टी फाइव, तो ये सब करके भी वापस आया हूँ सही सलामत। <laughs> और लास्ट दिन को सुबह पाँच बजे उठ के शूट भी किया। So I think keeping myself physically fit, doing a workout every morning और उसके पहले थोड़ा सा रियाज has definitely help me.
helps you
So I would definitely say कि इसकी कोई एज नहीं होती कि अगर आप, uh, हाँ ये नहीं कि बहुत ज़्यादा भारी लोहा उठा के चीख चिल्लाओ, क्योंकि finally I am a singer, I don't want to मतलब you know spoil my nodules वॉड्यूल्स हो सकते हैं, वो सब नहीं करना चाहिए।
exactly.
लेकिन जितना आपकी uh, मतलब क्षमता है, जितनी एनर्जी है, उतने में वर्कआउट करना चाहिए, बिना कोई वो सब supplement steroid वेरॉइड लेकर।
Steroids and supplements.
हाँ हाँ।
Okay, तो Shaan, आपकी एनर्जी लाजवाब है and I have seen you live performance also, I have seen you performing live as well. आप इतने फिट हैं, फिजिकली फिट हैं, मेंटली फिट हैं, तो आपकी फिटनेस का राज क्या है?
I think fitness is Mental state of the human being. अगर आप uh, आलसता को ज़्यादा यू नो प्राधान्यता दें, आलसता को ज़्यादा प्रायोरिटी दें कि यार मैं थक गया हूँ, मुझसे नहीं होगा, जिस दिन आप ये कहने लगेंगे तो उस दिन आप फिज़िकली भी अनफिट होना आपका शुरू हो गया। जिस दिन आप कहते हैं यार आज सर दर्द है, आज दिल नहीं कर रहा है, आज लग रहा है सारी दिन सारा दिन सोता रहूँ, तो वहाँ गड़बड़ है। सो फॉर मी बहुत सारे ऐसे इंस्पिरेशनल, अगर एक नाम इमीडिएटली आता है मन में तो डेफिनेटली आशा भोसले जी हैं, जो आज इस उम्र में भी कभी भी uh, मतलब रेयरली ऐसा हुआ है कि आशा जी ने आपको रिकॉर्डिंग का डेट दिया हो और वो कहने लगी कि आज मेरी तबीयत ठीक नहीं, मैं नहीं आऊँगी। और या फिर जिस तरह से आज भी वो शोज़ कर रही हैं, ट्रैवल कर रही हैं, शी इज़ एटी प्लस, आज भी परफॉर्म कर रही हैं, it's it's amazing, it's fabulous.
Fabulous,
And ऐसे काफ़ी काफ़ी सारे हमारे सीनियर्स हैं जो मुझे इंस्पायर करते हैं। जब भी ऐसा लगता है कि नहीं अभी बहुत हो गया, अभी बस शॉल वाल टांग के थोड़ा गज़लों का शो करने लगूंगा या कुछ रिलैक्स करते हैं, अभी भी ये बीस साल के बच्चों के साथ कम्पीट करना बंद करो भाई, ये जब भी फीलिंग आती है तो इंटरनेशनली भी कितने ऐसे आर्टिस्ट हैं, रॉक स्टार्स हैं सेवेंटीज़ में जो परफॉर्म कर रहे हैं। अभी हाल ही में हम लोग पोर्चुगल में थे पिछले साल, आयरन मेडन ग्रुप है, तो they were celebrating fifty years of Iron Maiden. Fifty years अगर तो एटलीस्ट बीस साल की उम्र में इन लोग शुरू किए होंगे तो ज़्यादातर उन लोग सेवेंटी के आसपास के हैं और इस तरह से परफॉर्म कर रहे थे कि मतलब you can't believe it. So I think age is just a mental state, तो उस चीज़ से निकल आना है। And as long as you believe in yourself and you never give up, you're fit.
give up. Shaan, आ, आपने फिजिकल फिटनेस की बात की, जब मेंटल फिटनेस की बात करते हैं तो आप मेंटल फिटनेस के लिए क्या करते हैं? In a profession like yours I am pretty sure mental fitness जो है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अभी आपने बोला कि
Definitely. नहीं नहीं बिल्कुल, आई आल्सो फील कि आप मेंटली फिट तब होंगे जब आप फिजिकली फिट महसूस करते हैं, और आप फिजिकली फिट तब होंगे जब आप मेंटली फिट महसूस करते हैं। It's inter related.
मेंटल फिटनेस के लिए आप क्या करते हैं? योगा करते हैं, मेडिटेशन करते हैं या रियाज करते हैं? रियाज तो आप ज़रूर करते होंगे,
नहीं, योगा से मैं बहुत इंट्रीग्ड हूँ। मैं बहुत uh, मतलब एक अलग ही एक uh, एक uh, मतलब जिसे कहते हैं ना जिज्ञासा है कि योगा क्या है, योगा करना चाहिए, लेकिन uh, कभी uh, करने पर उतरा नहीं हूँ।
करना चाहिए।
मैंने योगा के बेनिफिट्स कई सारे मेरे दोस्तों में देखा है। के के है, सोनू है, they do a lot of yoga and उससे उनको भी you know K K is even older than me, is probably even fitter than me and only on yoga. लेकिन आई थिंक सबका अपना अपना मंत्रा होता है और जिसको जो ठीक लगे, इट्स अबाउट बीइंग कंसिस्टेंट। तो एक दो दिन योगा किया, उसके बाद फिर यार my concentration is weak, focus नहीं रहता किसी एक चीज़ पर। तो योगा मतलब वो करते रहो करते रहो, तो वो नहीं होता।
यस,
और मुझे लगता है योगा के बाद फिर मैं आपसे इंटरव्यू भी इस तरह से करूँगा कि प्राची देखिए ज़िंदगी तो बस एक माया जाल है, तो मुझे डर है कि मैं स्लो हो जाऊंगा।
आध्यात्मिक। योगा से स्लो हो जाएंगे आप।
जबकि योगा वाले मुझे गुस्सा करेंगे, ऐसा नहीं होता है, योगा में काफ़ी मतलब ये लगता है, लेकिन मुझे लगता है कि कहीं ऐसा ना हो जाए।
हाँ जी, बहुत एनर्जी होती है।
<laughs> नहीं नहीं, मैं मजाक कर रहा हूँ, बट मुझसे होता नहीं है योगा, ना योगा होता है, ना मेडिटेशन होता है, ना डाइट होता है, ना डिसिप्लिन ख़ास मैं कर पाता हूँ, ना टाइमली सोना या फिर परहेज़, ये चीज़ें कुछ नहीं करता।
आपको इस बात का डर रहता है? अच्छा,
ये जो थोड़ा बहुत कर लेता हूँ, आधा पौने घंटे का एक्सरसाइज, उसके बाद जो दिल में आता है करता हूँ।
Okay, fantastic. तो
Luckily my metabolism is, is quite decent.
good
तो अगर आप मुझे खाते हुए देखेंगे तो बोलेंगे ये कैसे इतना, मतलब अब तक तो इतना पेट होना चाहिए था। तो मेरे जो दोस्त हैं जो बहुत वॉक्स ले रहे हैं, डाइट्स कर रहे हैं, मुझे देखकर चिढ़ आता है, उनको गुस्सा आता है।
कि सब कुछ करने के बावजूद भी हम ऐसे हैं और आप ऐसे हैं, इतने फिट हैं।
हम्म, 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 हाँ, हम्म। शाम को मूड हुआ तो तीन चार पे तो शुरू होता है। <laughs> ओके।
तो आप ज- आपने बोला आपकी जो डाइट्स हैं बहुत इरेगुलर रहती हैं, तो फिर आप ऐसी बॉडी कैसे मेंटेन करते हैं?
हम्म।
क्या लेते हैं आप ब्रेकफास्ट में, क्या लेते हैं? What do you have for breakfast?
नहीं, it's just genetic. मैं आपको सच्चाई बताऊँ, बताऊंगा उसको, मैं कुछ ऐसे ही अभी, मतलब जैसे कि हाथ गीता पे हाथ है हमेशा, <laughs> तो झूठ बोलने का कोई सवाल ही नहीं है।
Oh, it's ऑल जेनेटिक,
तो it's just generic, there is nothing. अभी वहाँ गया था तो हम लोग रात को बिरयानी खा रहे हैं, कलकत्ता गया था तो वहाँ जो भी उन लोग की जो अच्छे टिपिकल वहाँ का जो लोकल खाना है, तो वो क्यों मिस करें। You live once यार, लाइफ को एंजॉय करें। मुझे समझ नहीं आता कैसे लोग ऐसे जी लेते हैं। मैं सारी ज़िंदगी में शायद एक दिन भी कभी उपवास नहीं किया होगा। कभी वो सब बोलते ना आज ये है वो है आज, कि मेंटली ना आप जब हर चीज़ को खाते वक्त ये सोचें कि इसमें कितने कैलोरीज हैं, इससे मुझे शायद मेरा वेट बढ़ने वाला है, तो आपका वेट बढ़ता है।
fast day है, हाँ, या it's all mental process.
हम्म, अगर आप उसको एंजॉय करें आराम से, if you digest your food well, you enjoy your life, you secrete the right enzymes, you you know you have happy hormones, then I think everything is fine. आजकल मैं पढ़ता हूँ, ये डिप्रेशन के ऊपर पढ़ता हूँ, सक्सेसफुल लोग एनजाइटी में आ गए हैं, स्ट्रेस में आ गए हैं, और मेडिकल बात इसको कहते हैं कि this is a medical issue.
जी,
तो uh, मुझे एक बात समझ नहीं आ रही थी, अगर मेडिकल इशू है and you can deal with it while working, then you can deal with it, and if you can deal with it, then don't make it a medical issue. मतलब जो जेन्युइनली जिनको मतलब ये चीज़ें हैं, वो बेचारे रेगुलर ज़िंदगी जीना उनके लिए मुश्किल होता है।
नहीं जी पाते। हम्म,
और आप अगर अपने ग्रीन रूम में या अपने जब आप अकेले में आप, आप, आप रो रहे हैं, आप परेशान हो, फिर आप आके शॉट अगर आप कंट्रोल कर सकते हैं तो ये अच्छी बात है, आप कंट्रोल कीजिए, आप fight it through your own you know mental and your own, don't resort to medication. क्योंकि आप जितनी एक्सटर्नल हेल्प आप जितना लेंगे अपने सिस्टम में, आप जितने medicine पंप करेंगे, आपकी सिस्टम की जो इम्यून सिस्टम है, आपकी सिस्टम की जो चलने की जो तरीके हैं, वो बिगड़ता जाएगा। You will never be able to secrete the right hormones at the right time. मतलब जब आपको खुशी होनी चाहिए, आपको खुशी नहीं हो रही है क्योंकि you are taking <laughs> anti depressants, और आप जब मतलब दुखी होना चाहिए तब आप एंटी डिप्रेसेंट लेके आए हैं, आप खुशी हो रहे हो, you are mixing, you are sending wrong chemical signals to your mind.
Chemical reactions.
तो मतलब आपका जीना ही अजीब हो जाएगा। तो और मैं देख रहा हूँ मेरे आसपास इस तरह की चीज़ें हो रही हैं, तो इसलिए जब इन लोग देखते हैं बेवजह खुश हैं, बेवजह अपसेट हैं, बेवजह डिप्रेस्ड हैं, because they are mixed up in the heads because of amount of substance and chemicals.
Exactly. Chemicals.
नहीं करना चाहिए।
Exactly. तो एक डाइट है, keto diet, that I am pretty sure आपने सुना होगा, उसमें you it's effective, उसमें कार्ब्स नहीं चाहिए, उसमें सिर्फ प्रोटीन चाहिए।
It's very effective. प्रोटीन चाहिए, फैट्स चाहिए, नो कार्ब्स।
Not no carbs.
हाँ,
Yeah, so do you follow that? You don't follow that?
No no no, I am जिसे कहते हैं एक्टोमॉर्फ।
Not at all.
तो तीन तरह के स्ट्रक्चर्स होते हैं, एक्टोमॉर्फ्स होते हैं, फिर एक एक कीटोमॉर्फ्स या कुछ बीच का होता है, फिर मीजोमॉर्फ्स होते हैं। मीजोमॉर्फ्स वो बेचारे हवा खा के भी उनका साइज कम नहीं होता, उनका स्ट्रक्चर ही वैसा है, दे आर बिग जेनेटिकली।
मोटे हो जाते हैं
तो मेरा उल्टा है, मैं अभी चार दिन अगर वर्कआउट नहीं किया तो पे पतले हो जाऊंगा, चाहे कितना भी खा लूँ, मेरा सेवेंटी के ऊपर वेट जाएगा ही नहीं।
तो पतले हो जाओगे आप।
तो, तो वही सिक्सटी एट सिक्सटी सेवन हो जाऊंगा, फिर वापस
सेवेंटी।
तो कहना का मतलब ये है कि कीटो डाइट उनको करना चाहिए who want to get quick results to lose weight, but मैं कीटो करूँगा तो it's actually it's silly
Yeah, because you have a very good metabolic rate as well.
unless I want to create a six pack and I want to do something of that sort. देखिए, आप कुछ भी करें ना, उसको आप कंसिस्टेंटली करना होता है। कीटो डाइट जो करते हैं वो अगर एक दिन भी चीट करे या दो दिन भी चीट करे तो वो डबल बढ़ जाता है। कीटो का मैंने काफ़ी इस पर स्टडी लोग करते हैं, तो it's important to find out exactly what it is. तो कीटो का फंडा यही है कि आप बॉडी को उतना फैट दे रहे हैं कि बॉडी को कभी फैट स्टोर करने की मनोवृत्ति नहीं होती बॉडी में। Everything is brain and chemical, brain and मतलब आपके नर्व्स, ब्रेन्स, केमिकली रिएक्शंस होती है ना। तो बॉडी को लगता है कि यार ये तो भर भर के बंदा मुझे फैट दे रहा है, बटर दे रहा है, घी दे रहा है, तो ये आता रहेगा मुझ में। तो जो हाइबरनेशन होता है, टिपिकल ह्यूमंस पहले इस तरह से दिन में तीन, सर जैसे इंसिस्ट कर रहे हैं, सुबह उठ के ब्रेकफास्ट में आप क्या खाते हो, लंच में आप क्या खाते हो, डिनर क्या करते हो, ऐसा कभी था नहीं,
था नहीं कभी भी, सिस्टम था ही नहीं।
सिस्टम ऐसा था ही नहीं, खा लेते थे। फिर जिससे अभी नया अभी बना दिए इंटरमिटेंट फास्टिंग, कि आप सोलह घंटे बिना कुछ खाए रहो और फिर आप एक हैवी मील भी लेते हो, फ़र्क नहीं पड़ना पड़ने वाला है। पर वो फास्टिंग में आपका बॉडी जो है वो it will break down fats. Keto का उल्टा है कि आप उसमें आप एक लिमिट के अंदर आप सिर्फ फैट और प्रोटीन दो, तो जब बॉडी को उतना फैट मिल रहा है तो बॉडी बोलेगा अभी फैट स्टोर क्यों करूँ मैं, उस फैट को वो कार्ब समझ के उस फैट को वो एनर्जी में यूज़ कर लेता है।
प्रोटीन।
तो आप में एनर्जी भी रहता है और आपका चूंकि आपकी फैट स्टोरेज नहीं हो रही है, it cuts down on your fat in your body. So if you do a keto 21 day keto cycle, it's miraculous the kind of weight my friends are losing doing keto.
Fantastic.
लेकिन मैंने कभी उतना वेट गेन ही नहीं किया कि मैं कीटो करके लूज़ करूं, और मुझसे वो सब होता नहीं है।
Okay, that you have to.
अच्छा खाना मिल जाए तो छोड़ता नहीं हूँ, चाहे एक बार लंच कर भी चाहिए हो तो फिर से सेकंड बार लंच कर लेता हूँ।
Shaan, आपसे बात करके बहुत अच्छा लगा। मैं चाहती हूँ जाते जाते आप हमारे व्यूअर्स को फिटनेस टिप्स दीजिए कि वो कैसे फिट रह सकते हैं फिजिकली भी और मेंटली भी।
सबसे ज़रूरी पॉइंटर यही दूंगा कि आप स्ट्रेस मत लो, क्योंकि जो आपके कंट्रोल में नहीं है उसके बारे में आप सोचोगे तो फिर कोई फ़ायदा है नहीं, because you can't do anything about it. जो आपके कंट्रोल में है उसे आप ज़रूर कीजिएगा और ख़ुद को हमेशा प्रायोरिटी दो। अगर आप खुद खुश नहीं हैं तो आप किसी और को खुश नहीं कर सकते हैं। And be honest to yourself. कोई भी आप चीटिंग के तरीके से कुछ भी करेंगे, वो चाहे लोगों को आप कुछ भी बता दें, लेकिन आप तो जानते हैं सच्चाई क्या है, तो उस चीज़ से आप दूर रहें। हाँ, सप्लीमेंट्स, स्टेरॉइड्स, ये surgeries, they are not good. अब मैं बोल सकता हूँ आई एम 45, हाँ, मैंने ना, अ, अगर बाल झड़ रहे हैं तो झड़ रहे हैं यार, मेरे नहीं झड़ रहे हैं लेकिन कह रहा हूँ। <laughs> तो जो है natural रहो, natural रहकर जो लोग, अ, जैसे दिखते हैं ना, they look much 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 better. क्योंकि जब आप सर्जरी करके मेकअप चढ़ा कर आओगे सामने तो ठीक लगेगा, लेकिन जब खुद आईने में देख लेंगे ना सुबह ने खुद को, डर जाओगे। तो वो सब मत करो। हाँ, and just stay a happy person, spread happiness, spread good thoughts and always think inclusive कि सबको लेकर आगे बढ़ना है। सिर्फ खुद के बारे में सोचोगे कुछ मैं ही आगे बढ़ जाऊं सबको पीछे छोड़ के, तो कहीं ना कहीं वो आपके चेहरे पे दिखेगा।
Thank you so much, Shaan, for giving such nice and such great mental fitness tips. It was lovely chatting with you. Thank you so much for taking out your time.
Thank you. Thank you.
Thank you. तो दोस्तों ये थे versatile singer एक्टर Shaan। इन्होंने हमारे साथ बहुत कुछ शेयर किया, फिटनेस टिप्स शेयर की, मेंटली कैसे फिट रहते हैं ये भी शेयर किया। मैंने बहुत इंजॉय किया और बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिली। आई एम प्रीटी श्योर आपको भी बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन मिली होगी। Thank you so much for watching Fitness Mantra show and keep watching our show and keep watching Careworldtv, क्योंकि सेहत है तो सब कुछ है।
Like, share, subscribe for more such informative videos.